तो विल्कम टू ओल माई डियर स्टेंट मैं मुकेश आप सभी का स्वागत करते स्टेंट आज की इस धमाकेदार क्लास में स्टेंट अगर आप सभी भी यूपी पुलिस कोंस्टेबल दो हजर चौबिस के सत्रह फरवरी या अठारह फरवरी एक्जाम देने जाने वाले तो दोस्तों के यकिन माने डियर आज के कलास आप आप इमपुलिडर होने वाला की स्टेंट आज केeremलोग बात करने वाले आप संवी के वारल हिंदी पेपर की बारे में जो कि आप सभी की exam में 100% पूछे ही जाएंगे तो आप सभी से एक छोटा सा request की class queen तक आप सभी जुड़ देखेगा क्योंकि ये आप सभी की viral paper में से एक है दोस्तों और मैं इतना धावे के साथ का सकते हैं दोस्तों कि ऐसा ही paper आप सभी की exam में देखने को मिलेगा तो आप सभी से छोटा सा request की class queen तक आप सभी जुड़ देखेगा तो चले इस टेंड आज की class को start करते हैं आप सभी की time को बचाते हुए तो पहले question के और बार करते हैं यहां पर दोस्तों सबसी पहले आप सभी देखिए यहां पर सबसी पहले में आप सभी का पेपर हिंडी का पेपर रहने वाला है क्या राने वाला दोस्त आपसी का हिंदी का पेपर रहने वाला है जिसमें की पहले ही नंबर में आपसी को गधांस दिया रहेगा आपसी की एक्जाम में भी ऐसा ही रूल्स आपसी को देखने को मिलेगा मैं आपसी गरांडी देता हूं कि आपसी को जैसा जैसे यहां पर दोस संख्या एक से पांच के लिए निर्देश निमनेलिकित गधांस को पढ़कर नीचे दिएगे प्रश्णों के उतर दीजिए यानि कि दोस्तों यहां पर देखें थोगा सा आप लोग देखें यहां पर यह जो पांच कोशन दोस्त आप से को दिखाए दे रहा ना इस पांच क का दोस्तों एंसर आप से को देना होता है अब कहां से देना होता है यह भी समझ लीजिए कि आप सभी को दोस्तों इस गधांस को अच्छे तरीके से रीड करके उसका एंसर दोस्तों देना होता है तो सबसे पर इस गधांस को दोस्तों अच्छे तरीके से रीड कर लेते हैं उसके बाद उसका एंसर भी दोस्तों हम लोग दे देंगे तो ध्यान से दोस्तों समझेगा मैं बार बार दोस्तों से उसे बोलाओं कि काफी इंपुड़ेड है ठीकर देखिए करकी बच्पन के दीनों से सोचता हूँ तो सब कुछ बदला बदला लगता है जिसे देकर बिस्मित हो जाता हूँ बच्पन में एक बार फुटबॉल खेलते समय गेंद पंचर हो गई हम सभी बच्प एक दोस्त के पिता की दुकान पर पहुँचे उसके पिता साइकिल समस्त परमत का काम करते थे उन्होंने तुरंत फुटबॉल का पंचर ठीकर दिया हमारे आनंद का ठीकाना न रहा उन दीनों अंग्रेजी स्कूल का चलन सुरू हो गया था इन अस्कूलों में बच्चों को पढ़ना सान की बात मानी जाती थी कि आप लोग अंग्रेजी स्कूल में पढ़े तो आप उनके लिए सान की बात मानी जाती थी ठीकर गरीबी के बच्चों गरीबों के बच्चों इनके सपने ही ले सकते थे कुछ बड़े घरों के ही बच्चे इस पढ़ कर लिया अब उसके बाद बात करते हैं आपसे को कोशन कैसे एंसर देना देखें को कोशन सबसे पहले कार आए कि यहां पर देखें पहला कोशन है कि बिस्मत का बिस्मत होने का क्या कारण है बिस्मत होने का क्या कारण है यहां पर आप सवी से यह पहला प्रश्ण पूछा गय अब समाज में किसका भेद्य था हमाइर गरिबी का या बत्चो का या इस तरी पूरुश का तो नहीं बच्कों का है आप इसम Denn पड़ सकते आप नहीं पड़ सकते यहीं था doesn't Thecze फश्स community की दोस्त की पीटा जी क्या काम करते थे तो cycle समस्थ करते भी नहीं कि चलाते थे नहीं आपस़ नंबेर भी ओजागा ठीके ना कि पंचर बनाते थे ऐसा कोई पूटवोल करतेदिन हो जाएगा अपस़ नंबर भी चले अगले प्रश्णिकंख प्रश्ण क्या पूचा जारा ध्यान करें की दोस्त के पिताजी यह पर लिए उन दिनों किसका चलन शुरूँ गया था वैसे सारे प्रष्ण आप सभी से पूझा जा रहा है कि बड़े घरों के बच्चे से क्या अभिपराय है तो बड़े घरों के बच्चे से यहीं अभिपराय है कि जो होते हैं पैसे वाले लोगों के बच्चे होते हो बड़े घर के जो लोग होते हो बड़े पैसे वोले होते हैं ठीके ना चली अग कित्तर भारतिय भासाओं का अभिकास किस लीपी से हुआ है तो 6 का जाएगा आप सभी का ब्राही लीपी आपसा नमबर डी उस्टेंट आप सभी का राइट अशर हो जाएगा चलिए अगला प्रस्वासि का सेवे नमबर कराएं कि तालवे व्यंजक है तो तालवे तालवे से यह सब्षाइब निकल सकता है तो यह ठाप ढूंड का शाज और जह सब्षाइब प्राइबी आप सब्षेट पूछा जारा कि लिए दिस्क्ण मना जाता यहां पर पूछा जा रहा है कि आप सभी का हिंदी दिवस क मना जाता है तो राइट कभी माना जाता है तो फटा-फट एंसर अप लोग कमेंट बोक्स में दीजिए अगर आप सभी किसी भी कोसन का उसर पता होता है तो आप लोग हमारे एंसर देने से पले आप लोग एंसर कमेंट pos हो जाएगा आप सरना नंबर एवस्टेंट आप सभी का राइट एंसर हो जायाएं सर्थ चलिए दस नंबर प्रश्णि की कौन वन उस्थ नहीं हे कौन रॉष्थन नहीं है अ नहीं है कि तो दस suffix आ हो जाएगा ठीक न है चलिए आगिला प्रश्न आप सभी प्रसारण का बिलोम सब्द किया तु प्रसारण के अगर बिलोम सब्द के बात करते इस तेन की प्रसारण का बिलोम कि अब फटावड़ इसका कॉंसर आप सब्सक्राइब कोमेड बुक्स न चापी ठीगे ना 12 यहां पर देखे जासी का अंकुँट चलन हो जाएका अंकुट चलन हो जागा अपसा नंबर शीओ झालै आगले प्राष्ण कर बात करते हैं यहां पर आपसी का यहां पर देखे आ चोधर यहां पर नमबर पुछा जाहा रहा है देखी यहां पर प्राशन पुछा जा रहा है कि तरी जू का प्रस्च्ट पूछ जाए घ्यामे तो आप लोग का धिमाग हिल जाएगा कि की ऐसे प्रस्न तो को यादी नहीं करता मतनद नॉर्मल नॉर्मल करते हैं कि नॉर्मल मतलग किसी चीज को हम लोग भी नॉम याद करते लेकिन यसी प्रस्न अगर पूछ देख जामें तो कैसे क्या करेंगे तो यह से कोशन को विशिष्ट लोगों के समक्ष दिया गया विद्यापूर्ण भासन कहलाता है तो चौदा का जग अपसे नंबर भी अनिकी अभी भासन अभी भासन कहलाता है तो अपसे नंबर भी इस्टेंट आप सभी का राइट एंसर ओज्ञे कोस्चन नंबर चौदा का अभी तक आप से चलों को सस्क्राइब नहीं के तो प्लीज इस्टेंट चलों को सस्क्राइब कर एंड साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजेगा तक एसा मोस्ट इंपूर्टेट क्लास इस्टेंट आप तक सबसे जल्द पहुंशते रहे ठीके ना कि चलिए अगले प्रश्ण को बात करते आप सभी का देखेगा कि आप सभी का पंदरा नंबर प्रश्ण क्या पूछा जा रहा है चलिए 15 नंबर प्रश्ण आउसी से पूछा जारा कि जिसमें संसार के प्रती मोह न रहा हो उप्यूग सब्द का चैन करें तो वित रानी कहाएगा या वित रागी कहाएगा सितरागी या अनुरागी या रागी कहाएगा तो पंदरा का अच जग आप सभी आपसा नंबर ए याने की वित रागी हो जग आपसा नंबर ए चलिए 16 नंबर प्रस्ण की केसव कही न जाई काहें कहिए देवत तब रचना विचित्र अतिसुझू सुमझू मन नहीं मन रहिय यह कौन्स क्या है तो यह आप सभी का राइटेंस रोज्जे सोला का अपसर नमबर हो जाएगा डियने की अद्भूत रस है यह अद्भूत रस है काता है केसों कहीं न जाई का कहिए देखत तव रचना विचित्र अती समूझी मन ही मन रहिए तो यह अद्भूत रस हो चलिए 17 नमबर है कि क्रोध किस रस का अस्थाई भाव है तो क्रोध के बात करते किस रस का अभी भाव हो जाएगा तो 17 का राइटेंस रोज्जेगा इस्टेंट आप सभी का अपसर नमबर सी यानिकी रोध्र हो जाएगा रोध्र आपसर नमबर सी आप सभी का राइटेंस रोध्र हो जाएगा चली अगला प्रस्ण आपस्वी का ठारा नंबर पूछा जारा ध्यान दिजेगा कि नीचे दिएगे सब्दों में से अव्य वीभाव समास का चैन कीजिए तो अठारा को जाएगा अपस्वी का अपसर नंबर भी यानिकी आज जीवन हो जाएगा आपसर तो 19 का हो जाएगा आपस्वी का अपसर नंबर ए यानिकी आदिकाल हो जाएगा अपसर नंबर ए इस्टेंट आप सभी का राइट एंसर हो जाएगा कोशन नंबर 19 का ठीक है न चालिए आपस्वी का 20 नंबर प्रस्ण है कि अलंकार का साब्दिक अर्थ होता है तो अलंकार किस साबधिकर्थ के बात करते हैं आप साबधी नंबर प्रस नहीं छिग है कि आ अप कि नकर्प में आप भूषण हो जाता है अलंकार में आप ah चाली अगले प्रस्कन को बात करते हैं फिर से आस भी से एक छोटा सो तेजिट एक अभी तक आपस Cordhole रूंप तो प्लीज इस्टेंट चलो को सस्क्राइब कर सासद बेल एगन को प्रेस कर दीजेगा तक इसा मोज्ट इंपूटेट इस्टेंट आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे ठीक है ना चलिए क्यों तो तो 21 का अज़्ज आप सभी का आप सानम बर सी ज eerste याने की दिंद्र समास काते है ठीके ना चलि अगला प्रस्ण टॉंटीटू नंबर की काली घटा का घमंड घटा का घमंड घटा उप्युक्त पंक्ती में कौन सालंकार है उसमा उपमा यह रूपक या अप प्रिच्छा उत्प्रिच्छा यह यमक हो जाएगा तो टॉंटीटू का जगा आप सबीका राइट एंसर होज जाएगा चलि अगले प्रश्ण को बात कहते हैं थॉंटी थी नंबर प्रश्न में क्या फटाफट ध्यां दिएगा करत कि ऊस सब्दांस को वो क्या कहते हैं जो किसी सब्द से पूरो लगकर उस सब्द का अर्थ बदल देता है उसे क्या कहते हैं तो 23 का जाएगा अपसर नंबर भी आप सभी का राइट एंसर हो जाएगा उसे उपसर्ग का जाता है अगला प्रशन 24 नंबर की इसमें से वर्तनिय की दिरिष्टी से हो जाएगा तो 24 का जाएगा ओढ़ाने कि ऊद चाहिगा अपसर नंबर भी आप सभी का सब्सक्राइब सभी का राइट एंसर होज़कर नंबर 24 का जले अगला प्रशन 25 की जहां बीना जहां पीना कारण के एक एक वह यह हो पाया जाएग वह कौन सा अलंकर होता है जहां ब आपसन नंबर भी यहनी की भावना हो जाएगा आपसन नंबर भी आप सभी का राइट एंसर हो जाएगा भी भावना ठीक नो चलिए अगले प्रश्ण पर बात करते एंड श्टेंट आप सभी को लास्ट में comment box में लिखना है कि आप से थाटी एट कोशन में कितने कोशन को अटेंड कर पाते हैं ठीक है नहीं और लास्ट में आपसे को टेस्ट के लिए भी दो कोशन दिया जाएगे आपसे जिसका एंसर कमेंड बॉक्स में देना होता है तो ध्यान से देखिएगा कितने प्रकार्स का जाएगा आपसन नंबर ए यार्ने की दो प्रकार्स चल से होता चलिए अगले प्रशन को और बात करते देखें यहांपने बैद भॉक्स में मैंसे जोन किजिएगा करकी सब्सक्राइंज के अब इसा प्रशन पूछ दे तो दिमा घिल प्रशन नंबर की रेल गाड़ी सब्द है तो रेल गाड़ी सब्द के बात करते हैं कौन सा सब्द हो जाएगा रेल गारी तो 28 प्रशन से पहले उसके निर्देश को पहले पढ़ लेते हैं कारा है कि निर्देश निमने लिखित वाके खंडों में असूधियों का चैन करते हुए उचित विकल्प का चुनाव कीजिए करा कि मुझे कल दो किलो ची लीची खरिदने है कोई तूटी नहीं अब इसमें आप सुपार्ट में देखना है कौन से पार्ट में तूटी दिखाए दे रहा है तो आप सुपी को यह से में बताना है तो थर्टी का सुरी ट्वंटी नाइन का चैन को आप लोग द्यान में रखिएगा चली अगला प्रस्ण आप से थर्टी नमर प्रस्ण कर रहा है कि बहाव सब्द में परियुक्त परतियाय कौन सा है बहाव वह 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 तो क्या हो जाएगा तो थर्टी का हो जाएगा सी यह नहीं कि आओ बहाव आओ आओ आप सा नमबर सी हो जाएगा अगला प्रस्वें 30 वर्ट नंबर की समुंद्रोमी का सही संदी बिछेद क्या हो जाएगा भाईया यह कोशन थोगासा बहुत ही मतलग की यह यह थोगासा डिवकल्ड है लेकि राइट एंसर थाटी वन का थाटी वन का हो जाएगा अब सभीका अपसर नंबर सी याने की समु अगला प्रस्वें 32 नंबर की यह सब्द का लिंग परिवर्तित करने के लिए निमनलीखित विकल्पो में से सही सब्द छाटी तो 33 का जाएगा सी याने की यूती हो जाएगा आप से नंबर सी आप सभी का राइट एंसर हो जाएगा चलिए अगला प्रस्वें 34 नंबर की निमनलीखित में से कौन सा सब्द तत्सम है अब यहाँ पर तत्सम बोला है देखने के लिए तो 34 का जाएगा डी याने की 20 में हो जाएगा आप से नंबर डी आप सभी का राइट एंसर हो जाएगा 20 में चलिए अगला प्रस्वें 35 नंबर कराएं की छचुंदर के सीर में चमेली का तेल का अर्थ क्या है छचुंदर के सीर पर चमेली का तेल अब इस कोशन का क्या हो जाएगा तो 35 का हो जाएगा आप सभी का अपसर नंबर डी याने की आयोग्य व्यक्ति का अच्छा पद मिलना यानी की छचुंदर के तेल पर सीर पर चमेली का तेल चलिए 36 न about एक Sold की तकि पूरती कीजिए करत करत अभ्यास के जडमादी होते चडमाती होते तो 36 का हो जाएगा आप सभी का अफसे नंबर बियाने की सुजान हो जाएगा अगला प्रसम ских मुवान का प्रयाय क्या है तो 37 का आपसे नमबर सी यहने की हिमाद्री हो जाएगा आपसे नमबर सी आप सभी का राइट एंसर हो जाएगा थाटिए नमर है की निमने लीखित भीकलपों में से अने कार्थक सब्द का चैन की जिए तो इस इस पर च्रास को सब्सक्राइब कर शाषद बेर आगन को प्रेस कर दीजिएगा ताके सा मोस्ट इम्पूटेट क्लास इसर्ड आप तक सबसे जल्द पहूंचते हैं तो मिलते next class mission thanks for watching my class